बिक बोस वोला के घर में इस वक्त हाई ओक्टेन ट्रामा अपने पीक पर है एक तरफ सारे घर वाले हात धोकर गौतम और सौंदर्य के पीछे पड़े हैं तो दूसरी तरफ शालीग भनोट के चिकन का प्रॉबलम सौल्फ ही नहीं हो पा रहा है इन सभी घमसान के बीच अब वक्त आ चुका है एलिमिनेशन का तो इस विकेंड कौन घर से बेघर होने वाला है ये हम आपको बताएंगे पिछले हफते सलमान खान ने विकेंड के वार में घरवालों की जमकर क्लास लगाई थी वहीं ये भी बताया था कि दिवाली के शुब मौके पर इस हफते घर से कोई भी बेघर नहीं हो रहा है इसका मतलब है कि इस बार के शुकरवार का वार में किसी ना किसी का घर से बाहर जाना पक्का हो गया है पर आप एक सीक्रेट जानकर शौब रह जाएंगे कि इस बार वोटिंग लाइन्स को बंद कर दिया गया है मतलब दर्शकों के वोट्स के अधार पर किसी को एलिमिनेट नहीं किया जाएगा इस हफ़ते घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेट होने वालों में सुम्बल तौकिर खान, सौंदर शर्मा और अर्चना गौतम है घरवालों ने इन तीनों को इस बार एलिमिनेट किया है अब वोटिंग लाइन्स बंद है ऐसे में बिग बॉस की खबर देने वाली दखबरी का दावा है किस बार घरवालों से उनकी मर्जी पूछी जाएगी और ज्यादतर लोग सुम्बल का नाम लेंगे जिसके बाद सुम्बल को सीक्रेट रूम में रखा जाएगा और उनके सो कॉल्ड दोस्तों की हकीकत उन्हें दिखाई जाएगी दरसल पीछे काफी समय से सलमान खान कोशिश कर रहे हैं सुम्बल को जगाने की इसके लिए एक बार उनके पापा तक को बिग बॉस के सेट पर बुलाया जा चुका है पापा ने एक्टरेस से साफ कहा कि शारीन टीना से दूर रहो और अपना गेम खेलो पर सुम्बल हैं कि उन्होंने ना मानने की कसम खा रखी है पिछले हफते भी सलमान खान ने टीवी की इस इमली को जम कर लतार लगाई थी उन्होंने कहा था कि आप हफते दर हफते शो में पीछे होती जा रही है फिल्हाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए One India हिंदी के साथ